आप सबको मेरा नमस्ते अभी मैं आपको भाग दो बताऊंगी कि 45 बिंदू क्या है अभी है आपके जो 33 वा पॉइंट है वो है सिशु को दूसरे स्थन से दूद लाने से पहले मां को एक स्थन से पूरी तरह स्थन्पान करना चाहिए ठीक है तो यह एक अच्छा सा बिंदू है बहुत महत्वाका है क्योंकि क्या होता है कि यह जो आगे का जो दूद होता है वो उसमें पानी की मात्रा और प्रोटीन की मात्रा जादा होती है ठीक है जो पीछे का दूद होता है पीछे का दूद बहुत गाड़ा होता है जितना वो गाड़ा दूद बच्चा पीएगा वो गाड़े दूद में होती है चर्बी वसा वसा में बहुत ही जो अच्छा वाला वसा है वह मा के दूद में है तो जितना बच्चा वह सावाला दूद पिएगा वह मोटा भी होगा उसका वजन भी बढ़ेगा और उसका दिमाग है वह भी बहुत तेज आपको उस पर द्यान देना है जासने के लिए क्या उसने हे शिशो पुरी तरह से पिलाए है या मां को अपने हाथ निकालना चाहिए बहुत टाइम स्गें मां को बोलते कि ईक बाज़ो पूरा पूरी और गाले करके दूसरी बाज़ो पिलाओ तो लेकिन मा क्या करती कि वो हमेशा जो एक स्थन है उसको दूसरे स्थन से वो जाचती है है तो अब ही मुझे तुरंथ दोजी देना है तो क्या करती कि पूरा एक तरफ से वो डूध स्थन काले नहीं करती है और तुरंत जल्दी में वो दुसरी तरफ बचे को पिलाती है, तो ये ना होए, इसलिए हम लोग ने एक जाचना, एक टेस्ट हम लोग ने मा को करना बहुत ज़रुरी है, उसमें हम लोग क्या बताते हैं, कि मा को क्या करना है, कि उसको जाचना है, कि ये बाजू जो दूद आ रहा है, घाड़ा पानी जैसा नहीं है, कि घाड़ा एंगाड़ा अगर गाड़ा दूद आरा है, तो बहुत सब्रेर दूद प्मेह करना है, जो जो पहुत बेस्ट Potter just away, आपको कतम हो गया, तो उसमें भी जो टेकनीक है, जो आसमें पहुतित आ wysap we तो मा को क्या करना है कि चाती को अपने स्टन है उसको चाती की और दबाना है पीछे के और फिर उसको अंदर की और दबाना है और फिर छोड़ना है तो मा को अगें वापस क्या करना है कि स्टन को चाती की और अंदर की और दबाना है उसको फिर कंप्रेस करना है और उसको रि नहीं चाहिए ठीक है उसको उसके जो जो उंगलिया है वो सिर्फ दो उंगली दूर होनी चाहिए और वही पर जहां पर एरियुला है वहां पर उंगली होनी चाहिए सिर्फ अगर निपल पर उंगली होगी तो निपल से दूर निकलेगा नहीं अगर बहुत दूर भी है तो उ उसका जो उंगलिया है वो एरिला पे हो और पीछे की तरफ दबा के वो प्रेस कंप्रेस रिलीस कर रही है तो वो कैसे दूद निकालना वो भी ज़रूरी है कि उसको जाचना है तो चलो देखते हैं कि यहां पर क्या लिखा है तो यह जाचने के लिए कि क्या उसने सीशु को एक स्तन से पुरी तरह से पिलाया है या नहीं मा को अपने हाथ से उस स्तन से दूद निकालना चाहिए जैसे बचे ने यहां पर दूद पिया तो यह हाथ से अभी वो थोड़ा दूद निकालके पूरा स्तन खाली हो आके नहीं वह स्टन जा चाही कि यदि स्टन से पतला पानी जैसा दूद निकलता है या फिर स्टन से घाड़ा दूद अच्छे से भैता है तो उसका मतलब है कि सिशु ने उस स्टन से पूरी तरह से फिर पातर से फिर पहले खैशा तो यह तो अगे आपका 34th point 35th point में क्या आता है कि माको शिशु को दोनों सतन से पूरा दूद पिलाना चाहिए जो protein से भरपूर पतला पानी वाला दूद है जो पहले आता है और वसा जो भरपूर घाडा दूद है जो बाद में आता है क्योंकि protein भी important है, पानी भी important है और वसा भी important है लथीनों cheese important है तो माको आगे का और पीछे का घाडा दूद दोनों ही देने चाहिए शिशु के विकास के लिए आगे का दूद और पीछे का दूद दोनों जरूरी है एक stun से पूरी तरह से stun-pan कराने के बाद ही शिशु को दूसरा stun दिया जाना चाहिए यदि शिशु अभी भी भूखा है तो वह दूसरे stun से भी stun-pan करेगा तो एक बार आपने एक बाजू दूद पिला दिया, फिर डेफिनिटली उसको ढकार देके दूसरी बाजू उसको यह स्तान ओफर करना है, बच्चे को सोचने दो कि उसको भूक लगी है कि नहीं लगी है, आपको तो वह स्तान देना ही है, अगर भूका होगा तो बच्चा ले पियेगा तो बच्चे को जानने दो कि उसको भूक है कि नहीं, आपको ओफर करना है, ठीक है, मा को दूसरी स्तन से पिलाने से पहले शिशू को धकार दिलानी चाहिए, ऐसा करने के लिए मा को शिशू को अपनी गोद में आराम से बिठाना चाहिए, फिर शिशू के जबड में शिशू को धकार आएगी, शिशू अपनी आखो आखे भी खोलेगा, ठीक है, तो ये कैसे ये भी उसकी पूरी टक्नीक है, कैसे बच्चे को दूद पिलाना है, तो ये है आपका बच्चे को ऐसे पिठाना है, उसके गोदी में बिठाना है, मा की गोदी में, ठीक है, औ और उसका जो मा की हाथ है वो बच्चे के जो कान के वहां पर यह जिव को च़ाँ है यह पर पकड़ने के और यह पर पकड़ करद के तोड़ा आगे की तरफ लाना है तीके दूसरा जो हाथ है वो पीट पर आना जाहिए आपको तब तपाने की ज़ुदह देसे सिफ इसका आपको पेटपर रखना है और इसी तरह बच्चे को बिठाना है तो बच्चे को गोधी में ऐसे बटाएएंगे एक थोड़ा आगे की तरफ बिठाएंगे तरह बटाएंगे और ये जो ध्य। में रखी कि आपकी जी उंगली है वो बच्चे के घरदन पर नहीं होनी चाहिए अपने जो हड़ी है वहां पर होनी चाहिए तो यह अगर बिठाने की पुजीशन में अगर आप धकार देंगे तो बच्चा तुरंत ही वह आख भी खुलेगा और धकार भी तुरंत ही मां भी सो जाएगी बच्चे का पेड़ भी नहीं बरेगा बच्चा सो जाएगा ठीक है तो आपको इसको अभी ऐसे मत दकार दीजिए आप उसको बिठा के रखार देके तो आपको आपको पता चले गया कि बच्चा कितना दूर पीता है उसको वजन बढ़ाना है फटा थे क्या दोड़ा तो इसको बच्चा सो गया कि भी तूर्णी उठाओ आ यहा तो तबर दोड़ा हो गया यह भज्यों सव थोड़ा होगया थो आपको तुरो जगा की उसको दूद पिलाना है वहना हमेशा मां दूदी पिलाती रहेगी वह सोता रहेगा मा ऐसे बैठी रहेगी तो ठक जाएगी तो फंद्रा बीस-30 मिनिट में उसको खतम करना है तो यहां पे क्या होता है कि अगर बच्चा सो गया तो आपको पीट पे थोड़ा गुद्गुद्गुद्गुद्गुद्गुद्गु ऐसे जैसे मैंने बताया जैसे आप उसको बैठने की स्थिति में रखेंगे तो तुरंती वह आख भी कुलेगा और वह बच्चा दूद्गने के लिए वापस वह रेडी हो जाएगा ठीक है यदि शीशु केवल निपल से जुड़ा है या स्तनपान करते समय वह सो जाता है तो मा स्थिशु के मूँ से स्तन को निकालने के लिए अपनी साफ चोटी उंगली उसके मूँ में डाल सकती है तो यह पॉइंट इंपॉटन्ट है इसमें क्या पताया है कि अगर बच्चे सिर्फ निपल उसके मूँ में गया है या तो बच्चा सो गया है और टाइट पकड इजना नहीं है क्योंकि खिचेंगे तो क्या होगा कि मा की जो निपल है महां पर उसको गाव हो जाएगे तो आपको बच्चे के मूँ में मा की जो साफ उंगली है जो ये वाले अचुटि वाले उंगली मा को बोल Helle that to push जो vacuum है उसको release करना है अगर मा उसके मुँ में उंगली डालके वो मुँ खोलेगी तो तुरंत ही बच्चे को बच्चे के मुँ में बच्चा मुँ खोलेगा और वो stun छोड़ देगा तो वो आपको ध्यान में रखना है कि बच्चे को कैसे stun से निकालना है और सिर्फ दो टाइ जितना पिना है उसको पीने दो ठीक है इससे शीशु का बंद मुँ खुल जाएगा और मा आसानी से शीशु के मुँ में से अरियुला निकाल सकती है ठीक है दूसरा पॉइंट है कि यदि शीशु की नाक मा के सतन से कसक कर रभी हो तो मा धीरे से शीशु की गर्दन को बाह जाए और शीशु का माथा मा के सतन से दूर हो जाए ठीक है तो यह क्या है कि क्या होता है कभी-कभी अगर बच्चा ऐसे सीधा बिल्कुल सीधा मा के सतन पर आता है तो इसमें क्या होता है कि उसके जो नाक है सपोज बच्चा सीधा आया सतन पर ऐसे नहीं आया लेकिन सीध आया, उसकी गर्दन सीधी है, बाहर की दरव जुकी नहीं है, अगर सीधी है तो उसका जो नाक है, वो स्तन पे दबेगा, ठीक है, तो जब नाक ऐसे दबेगा, तो मा को लगे रहे, बच्चा सास नहीं ले रहा है, वो तुरंती चुडाने की कोशिश करेंगी, तो आपको मा क बताना है कि अगर बच्चे को आप ऐसे लाएंगे, तो उसका नाक स्तन से हमेशा दूर रहेगा, ठीक है, तो वो तो पहले वो सला देनी है, लेकिन अगर बच्चा ऐसे आया, तो मा को बोलो कि थोड़ा पीछे की और करके, वो बच्चे को थोड़ा उसका जो गर्दन है व बच्चे को नाक स्तन से थोड़ा निकल जाएगा, तो जड़ा ध्यान में रखना चाहिए, नाक दब रहे हैं तो आपको क्या करना है, तो यहां पर मैंने दिखाया हुआ है, यहां पर उसका नाक दब रहे है, दूसरा एक बात आपको मैं बता देती हूं, कि जब बच्चे का नाक दबता है, तो नाक ऐसे दबता है, जब ऐसे दबता है, तो बच्चे का नाक बन नहीं होगा, आप भी ट्राइ कीजिए, आप भी ऐसे नाक दबाएंगे, तो आपका नाक सास से अच्छी तरव आप ले सकेंगे, लेकिन अगर बच्चे का नाक ऐसे दब रहे है, तो तो बच्चे के नाक बन हो जाएगी, लेकिन जब बच्चा से जुड़ा होता है, तो ऐसे दबता है, तो मा को बोलो कि बिल्कुल चिंता करने की जरूत नहीं है, अगर बच्चे को नाक से सास नहीं आ रहे है बच्चे को, तो बच्चा लैचिंग छोड़ देगा, तो मा को ब कि नाख दब रहा है तो आपको क्या करना है ठीक है दूसरा पॉइंट है कि यदि शीशु सही ढंग से स्तनपान कर रहा है तो शीशु के गाल गोल और भरे हुए दिखने देंगे तो अगर बच्चे के मुह में अच्छी तरह से नीचे का अरुला का भाग है और अच्छी तर फूलेंगे तो वह ध्यान में रखना है अगर अच्छी तरह फूले नहीं है और थोड़ी से जो खड़े पड़ रहे है उसका मतलब वह लाचिंग गलत है ठीक है तो वह भी मैं दिखाती हूं कि क्या कलती है उसमें तो अगर वह गालों में कोई गड़ा नहीं होगा अगर निगलने के समय शिशु का जबड़ा धीरे धीरे और पस्ट रूप से नीचे की और जाता हुआ दिखेगा तो अगर अच्छी तरह से मुमें दूर जा रहा है तो दीरे धीरे वह निगलेगा अच्छा उसका जो गाल है उसके भरे हुए होंगे आपको निगलने की भी आव अगर तनपान के दौरान शिशु के गालों में गड़े दिखाए दे तो आपको यह गलत है मतलब कुछ नखुछ तो प्रॉब्लम है तो उसका मतलब है कि शिशु सिर्फ निपल से दूद पी रहा है अगर सिर्फ निपल मुमें है तो बच्चे को गड़े पड़ेंगे शि इसका मतलब है कि जो नीचे के अरला मुह में होना चाहिए, वो नीचे के अरला उसके मुह में है नहीं, उसके बदले उसका उपर का अरला उसके मुह में है, और फिर शीशु के होट और थुड़ी पूरी तरह मा के स्थन में नहीं लगे हैं, उसका मतलब यह जो होट और थु और इसलिए बच्चे के गाल में खड़े पढ़ रहे है तो तीन कारण क्या है एक तो निपल फीडिंग है एक तो उपर के रूला ज्यादा मूह में गया है और तीसरा है कि बच्चा उसका जो होट और उसके ठुड़ी जो खुपनी चाहिए स्थन में वो खुपी नहीं है तो हर 24 गंटे में मांको 10-12 तनपान करना चाहिए तो चोवीस गंदे में कितनी बार? 10-12 और रात में कितनी लगल Όर पुलाना चाहिए तो रात में लगा बाग 3-4 बार बच्चे को दूद पिलाना चाहिए ठीक है? सिशु को 6 मने तक स्ःवर और रहना चाहिए तो यह important है, मा को बताना है कि 6 मनी तक सिर्फ आपका ही दूद्थ दूद्थ दूसरा point है कि शिशु को 2 सपता, 6 सपता और 3 महने के उम्र में बहुत तेजी से बढ़ता है तो वो टाइम में बच्चे को भूग ज्यादा लगेगी, जब भूग ज्यादा लगेगी तो बच्चा ज्यादा दूद्थ मांगेगा बच्च जार्इगा में बच्चे को लगेगा मेरा दूद्थ Alors, बच्च को बोलना है बच्चे को जब भूग लगकर लगाऊग इसलबेता ज्यादा बार लगाएगी तो ज्यादा बार दूद्थ आएगा मा को बोलना है कि ये टाइम में उपर का दूद नहीं चालू करना है अगर ज्यादा टाइम दूद पलाएगी तो अपना दूद भी पड़ेगा तो ये पहले से आपको सलाते नहीं है वारना वो उपर का दूद चालू करतेगी अब ये उलड़ी बता दिया है कि बच्चे को पर सज्कर को निकाल नहीं है कि बदलब दो उंब्ली दूर आपो फालस लिस parecer करना है और दोद निकाल करना है कि यो आगे का दूद है कि यो पीछे का दूद है तो यहां पर हमारा ये जो पेटालेस बिंदू है, वो खतम हो रहे है, यह IAC चार्ट में NPTEL के वेबसाइट पी डालूँगी, आप डेफिनिटली डाउनलोड करके, उसको कलर प्रिंट राउट करके, मदर को दे सकते, या तो आप अपने सब्पास रख सकते, ए त्री साइज इस बेस साइज, क्योंकि महाँ पर बड़े बड़े ग्राफिक स्पीड दिखाए देंगे आपको, और मदर को भी अच्छा रहेगा, उनको बताने में आपको सुवीदा रहेगी, इस तन्पान चार्ट के बारे में बताने वाली हूँ, जैसे आपने पैतालिस पॉइंट के चार्ट तो देखी लिए है, लेकिन एक दूसरा चार्ट हम लोग ने बनाया हुआ है, आपको बहुत ही पसंद आएगा अचली, यह चार्ट आप अंगनवाडी या आपका अगर क्लोनिक है, कहीं पर भी पी एचसी है, सब सेंटर से, वहाँ पर इस्तिमाल कर सकते हैं आप, तो यह सारस्तन पान जिम तो मा को यह पता होना चाहिए कि साबून से हाथ कभी दोना है, तो खाना बनाने से पहले, बच्चे को दूद पिलाने के पहले, सचालाई के उपयोग करने के बाद, सिशू के साफ करने के बाद, सिशू को खाना किलाने के पहले, तो यह important है कि साबून से हाथ दोना है, डे यहां पर मैंने बताया हुआ है कि प्रसव के एक घंटे के अंदर स्तनपान करना शुरू करें तो यह जो बच्चा है जैसे तुरंत ही वह जैसे पैदा हो रहा है मा के शरीर पर रखना है ठीक है सेजेरेन बच्चा है सर्जरी से हुआ है या नॉर्मल बच्चा है दोनों बच रह drag चरहते योसे अगर आप एंजिमें सिखा दिये तो मदवर को पता चलिएक मान को सिफ अपना मा का दूद देना है यह आपने अल्य मेरे सेशन में ने देख लिया है वह को रहां पहने घंटे में ही बच्चे को मा का दूद देना है जितना जली हो सकिनर मा आ को आपना यह जो चार्ट है यह वला चार्ट जन्म से चाह मैने पूर्ण होने के सतनपान तो यह बहुत ऐजी सरल भाषा में बताया हुआ है कि पहले चे मेने सिफ मां का दो देना है कुछ और बिल्कुल कुछ और नहीं देना है ठीक है तो यह तो हो गया आपका एक्स्क्लूजव ब्र समझा सकते हैं कि यह जो है यहां यह दूद की factory है यह पे और दूद की factory यह जो तो कॉंसा hormone काम करता है तो दूद बनाने के लिए प्रोलक्तिन काम करता है और जो Cemakने के लिए आपको जरूद है तो यहां पर भी दिखाया हुआ की प्रोलाक्टिंग और चूछना चालो करता है तो प्लेकिन के मातरा बढ़ती ऊच्छे वह दूद बढ़ता है टीखें? आपको यह भी दिखाना है कि यहां पर दूद गाले जो काला भाग है अरिएला वहां पर जमा होता है तो अगर बच्चा सिर्फ निपल पर लाच करेगा तो यहां पर दूद नहीं आएगा बच्चे को ऐसे लाच कराने कि उपर का होट निपल की ऊपर आए और नीचे का होट है वो एरला के बॉर्डर पे यहां पर आए अगर बच्चा यहां से दबाएगा तभी वो दूद जाके बाहर निकलेगा तो वो आपको दिखाना ज़रूरी है कई मां को यह प्रॉब्म पूछती है कि अगर मेरा ब्रेस्ट चोटा है तो दूद आएगा तो नहीं तो आपको यह बताना है कि यह जो पेशिया है जहां से दूद निकलती है वो बिलकुल सही नंबर में है सबके शरीर में उसके नंबर लगपक एक होती है एक ही मातर में होत तो उसमें अगर ज्यादा चर्बी हो गई तो ब्रेस्ट बड़ा चोटा हो सकता है ठीक है लेकिन नलिया जो है यह जो पेशिया है सब में बराबर एक ही मातरा में होती है लगबग दूसरा यह वाला है कि बताया है कि रात में संपान कराने की जादा जरूरते क्यों कि रात मे प्रोलैक्टिन के मातरा ज्यादा होती है तो यह भी आपको मा को बताना है कि प्रोलैक्टिन अगर बढ़ाना है तो बच्चों को रात में दूद पिलाओ ठीक है यह जो वाला यह वाला है यह संपान के लिए भिन्न पकड तो कौनसी कौनसी पकड आपको मा को यह सारी जो मेरी फेवरिट है, फुटबॉल पकड भी है, क्रेडल पकड भी है, एक तरफ लेट कर संपान कराने की पकड है, टिकाल लगा कर संपान कराने की पकड है, तो यह सारी अलग-अलग पकड है, ठीक है तो आपको ध्यान में रखना है, क्रॉस्ट्रेडल होल तो डेफनी तो मैंने आपको अगले सेशन में बता ही दिया है कैसे उसको प्या तैयारी करनी है कैसे बच्चे को लाना है कहां से पकड़ना है तो इसमें अब भी डीटियल में नहीं जाऊंगी क्योंकि मैंने और नहीं प्रिपीट किया हुआ है यह बहले अगर बच्चे के होड ऐसे आरहे है तो वहाँ पे मा ऐसा C-shape में पकड़े और अगर बच्चे के होड सीधे है तो मा उपड़ से यू शे से पकड़ेगी और कितना दूर पकड़ना है वो भी मैंने दिया हुआ है, तीन उंगली दूर पकड़ना है, बहुत नजदिक से पकड़े की तो बच्चे को सिफ निपल लाचिंग होगा, ठीक है, तो यह हो गया आपका इस तन को पकड़ना, यह अभी मूग की पकड़, तो मूग की पकड़ में लैचिंग के जो इंपोर्टन पॉइंट से हों यहां पे दिये हो हैं बहुत बड़ा सा A3 का चार्ट आपको बनाना है और अच्छा क्वाइटर का पेपर लेकर अगर लामिनेशन करवाएंगे तो आपका चार्ट यह 10 साल चलेगा ठीक है तो यह आप इस्तेमाल कर सकते है इसके बाद है दूसरे स्तनपान के अन्यम महत्वपोर्ण बात है तो मतलब दोनों बाजू पिलाना है पीछे का दूद पी देना है धकार कैसे देनी है अच्छा सो गया तो कैसे उसको उठाना है ठीक है अगर बचे का नाग दब रहा है तो क्या करना है तो यह सारे जो कितनी बार देना है thank you यह वाला जो है कितनी बार देना है तो यह मैंने बताया हुआ है कि 24 खंटे में दिन में लगबग 8 बार और रात में 4 बार तो अब बार दस से बारा टाइम देना है बच्चे को यह पहले दो मैने में 10-12 टाइम होगा फिर उसके बाद थोड़ा थोड़ा कम हो जाएगा ठीक है फिर यह हाथ से दूद निकालना तो कैसे कौन सी परिश्थिति में आपको हाथ से दूद निकालना है कैसे निकालना है वो भी मैंने बताया हुआ है और कैसे दूद बढ़ाना यह भी मैंने दिखाया हुआ है तो यह आप एक बार पढ़ेंगे चार्ट तो आपको इजी हो जाएंगा कि कैसे मा को सिखाना है और फिर एक बार कब से स्टन का दूद पिलाने का तरीका तो आपको ध्याना कि देखें आप उपर के होड पे वाटी रखी हुए है तो उपर के पिलाना है नीचे के होड पे वाटी मत रखें ठीक है और यह सारे फाइदे भी है कि उसके फाइदे क्या है कभी कभी आप कप से दूद पिला सकते हैं जबी मा बच्चा लैच नहीं कराए ठीक तरह से तो आप मा अपना दूद निकालके लैच करा सकती है ठीक है नवजार जबा डॉपार मड़ा चाहर दीकाल Str Zum Crasher kiss. MARY मतलब यह चारड भी बहुत सुंदर है यहां पर हमने बताया है कि बच्चे की ऐक्षमता कीतनी है कि यह पेट की साden होती है पहले तो दीन तेछे की दिन जातया तो काफी है बच्चे के लिए बाजू निकाले की तमेट व ait MS अप्ठाइम्र इक 1रा काफी है अगर दू ज्यादा हारा है बच्चा ले रहा है तो डेफिनिट के आप बच्चे को देना है और दूसरा एक चार्ट हमने बनाया है यह है कि अगर बच्चा बहुत चोटा है और लाच मतलब उसको ज्यादा ताकत नहीं है तो उसको कैसे हम लोग SST supplementary suckling technique कैसे करनी है तो यह पर दिखाया हुआ है कि अगर बच्चा बहुत चोटा है तो हम लोग बच्चे को स्तन पर रखे मा कर दूद निकाला हुआ ट्यूब से दे सकते हैं लेकिन उसके साथ साथ बच्चा मा कर दूद बढ़ता है तो यह आपको ध्यान में रखना है यह हम लोग जनरली NRC में करत अगर मा को कोई विमारी है तो संपान जारी रखना है और बच्ची को दस्त हो रहा है तो भी आपको संपान जारी रखना है तो आपको यह जड़ा ध्यान में रखना है कि दोनों टाइम पे आपको संपान जारी रखना है ठीक है ठीक है और यह जो लास वाला चार्ट है यह यह वाला छे मैने पूरे होने के बाद स्तन्पान के साथ पूरक आहर भी दिया जाना चाहिए तो यह छे मैने के बाद बताया हो गया है कि स्तन्पान तो चालू रखना ही है लेकिन फिर पूरक आहर चालू करना है ठीक है और कुरकाहर की टुटॉल्स तो आपने देखे ही है तो यह है आपका स्थनपान का चार्ट मैं उसकी लिंक आपको रखोंगी वो गूगल ड्राइब पे तो वो पी एंजी वाले चार्ट है वो हाई डेफिनेशन में आपके बहुत अच्छे आएंगे त्री चार्ट प कर दो